चेतावनी, कुआं ठंडा जल पीने के लिए बनाए जाते हैं। यदि कोई मंदमती कुएं में डूबकर आत्महत्या कर ले तो इसमें कुआं बनाने वाले का क्या दोष? हमारे द्वारा दिखाए जाने वाले सभी मंत्र, तंत्र, प्रयोग केवल लोक कल्याण के लिए हैं। यदि कोई दुष्ट बुद्धि हमारे द्वारा बताए गए उपयोगों का प्रयोग किसी का अनिष्ट करने के लिए करेगा तो इसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। सावधान, यदि इन मंत्रों से आपका कोई नुकसान हुआ तो उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। इसलिए प्रयोग करने से पहले किसी ज्ञानी, महात्मा या किसी जानकार से सलाह जरूर लें।
ॐ नमः शिवाय। आज बहुत ही खुशी का दिन है क्योंकि मेरी जो तबीयत है उसमें सुधार आ गया है और बहुत सारे मेरे पास अभी जितने भी साधक और साध्वी हैं वो कमेंट करते हैं कि गुरुजी आप रिप्लाई नहीं करते, गुरुजी आपके जो ये उपाय हैं ये काम नहीं करते। तो मैं उन्हें बार बार एक ही चीज़ समझाना चाहूँगा कि देखिए, इन मंत्रों का उच्चारण करने से ही प्रकंपन बनता है और वही प्रकंपन या वाइब्रेशन काम करता है, लेकिन उसको चलाने के लिए आपके अंदर भी ऊर्जा होनी चाहिए। ये सब चीज़ें ऐसे ही काम नहीं करती। आप मांस, मदिरा, मीट, अंडा ये सब खाएं और आप मंत्र जाप करें और बोलें कि काम नहीं हो रहा तो कैसे होगा। याद रखिएगा, जो भी ये काम करते हैं उनको पहले शुद्ध होना पड़ता है, सात्विक होना पड़ता है। ज़्यादा नहीं तो नब्बे दिन यानी कि तीन महीने तक तो आपको सात्विक या ब्राह्मणचर्य जो है उसमें आपको पालन करना चाहिए, ब्राह्मण बन के रहना चाहिए अगर आप वाकई चाहते हैं ये काम करें तो। ऐसा नहीं है कि मेरे सारे जो जितने भी साधक और साध्वी हैं वो यही कहते हैं कि काम नहीं बना। बहुत से साधक ऐसे हैं जो मुझे कहते हैं कि गुरुजी मेरा काम बन गया और आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए, उनका काम कैसे बन जाता है? उनका काम तभी बनता है जब वो नियम से पूरे एकाग्रता से काम करते हैं। दूसरों का काम बनता है, आपका भी काम बनेगा। आप विश्वास रखिए, जल्दीबाजी ना करिए, जल्दी का काम शैतान का होता है। आप लगे रहिए पूरी श्रद्धा भाव से, पूरी निष्ठा से प्रभु पर ध्यान दीजिए। और मैं उन लोगों को कहना चाहूँगा कि जो लोग अभद्र या फिर वाहियात कमेंट करते हैं उनसे मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपको मेरी वीडियो से कोई सहायता या परिणाम नहीं मिल रहा है तो आप मेरी वीडियो को छोड़ के किसी और की वीडियो देख सकते हैं, लेकिन आपको ऐसे अभद्र करने कमेंट करने का कोई भी हक नहीं है। तो कृपया करके प्लीज़ आप मेरे चैनल से आप चले जाएं अगर आपको वीडियो अच्छी नहीं लगती है तो, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ऐसे साधक और साध्वी हैं जो मुझसे ज्ञान सीखना चाहते हैं। देखिए, मुस्लिम जो धर्म होता है उसमें भी ये नियम होते हैं और उसमें कट्टर नियम दिए जाते हैं, इसीलिए जो कोई मुस्लिम करता है उसका जो प्रभाव है एक हिंदू के अपेक्षा ज़्यादा होता है।
इसमें जैसे अगर आपको vashikaran करना है तो vashikaran में दिन होते हैं, जैसे हर दिन का अपना एक महत्व होता है। दिन में पहर होते हैं, पहर में नक्षत्र होते हैं और इन सब चीज़ों में अगर जब आप बिल्कुल सटीकता से काम करेंगे तो 100% आपका vashikaran या कोई भी उपाय है वो हो जाएगा। आप लोग, मेरे पास बहुत से फ़ोन आते हैं और कहते हैं कि गुरुजी मैं बस एगिटेरियन हूँ, सिर्फ अंडा खाती हूँ और मुझे कोई इतना प्रचंड बता दीजिए कि बस मैं फ़ोन पे ही करूँ और हो जाए। तो आप खुद सोचिए ऐसा कैसे संभव है। यदि आप कुछ पाना चाहते हैं जीवन में, किसी को भी वशीभूत करना चाहते हैं, तो देखिए आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी, साफ सी बात है। बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो भी, आ, मतलब सही तरीके से काम करते हैं फिर भी उनका काम नहीं बन पाता। वो इसलिए नहीं बन पाता क्योंकि उनकी सराउंडिंग सही नहीं है। बहुत सारे लोग हैं जिनका काम हो जाता है और यकीन मानिए जिनका काम होता है उनसे ज़्यादा खुशी मुझे होती है। कहते हैं कि गुरुजी आपके जो उपाय थे उनको मैंने किया और मेरा काम हो गया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो देखिए आपका काम भी बनेगा। आप मेरी वीडियो को ध्यान से देखिए, एक ही प्रश्न को बार बार मत पूछिए, क्योंकि कहते हैं समझदार को इशारा काफ़ी है। अगर आपको कोई नक्षत्र नहीं पता या फिर आपको कुछ भी नहीं पता तो आप उसको गूगल पे सर्च करिए, आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा। मैं एक दिन में दस हज़ार लोगों से भी ज़्यादा लोगों से बात करता हूँ, तो आप ज़रा सोच के देखिए कि कैसा मैं कितना बिज़ी होता हूँ। आप एक दिन में सौ लोगों से बात करिए, आपको पता लग जाएगा कि समय की कितनी कमी होती है। उसके बावजूद भी मैं अपने ग्रुप पेज और यूट्यूब के ज़रिए आप लोगों के पास वीडियो बना के देता रहता हूँ। तो आपसे मेरी एक ही गुजारिश है कि मेरी वीडियोस को ध्यान से देखिए, सब्र कीजिए, कमेंट में आप अपना क्वेश्चन पूछिए, मेरे को समय लगेगा तो मैं ज़रूर आपका रिप्लाई करूँगा, अन्यथा मैं लाइक कर दूँ तो इसका मतलब समझ लीजिए कि गुरुजी ने हमारा कमेंट देख लिया है। बहुत से ऐसे लोग आते हैं जो तंत्र विद्या में माहिर होते हैं, वो भी मुझसे बात करते हैं और उनको भी बहुत प्रसन्नता मिलती है बात करके। और कोई भी इस अगर तंत्र विद्या में जुड़ना चाहता है तो मैं आपको बता दूं कि पहले आपको सात्विक रहना पड़ेगा, ब्रह्मचर्य का पालन करना पड़ेगा। मुस्लिम सभ्यता में तो कुछ ऐसी पद्धति भी है जिसमें कि गड्ढा खोद के उल्टा उसके अंदर बैठ के हमें मेडिटेशन या ध्यान लगाना पड़ता है, जिसकी वजह से उनके पास वो पावर्स आती हैं। और याद रखिएगा, अगर आपके पास कोई एक्स्ट्रा पावर है, एक साधारण मनुष्य से बढ़कर कोई पावर है, तो साधारण मनुष्य से बढ़ के आपके ऊपर रोक भी लगेगी। ये नियति है और ये कुदरत का नियम है कि जिसके पास कोई अद्भुत शक्ति होती है उसके ऊपर कोई ना कोई रोक लग जाती है कि आप यहाँ नहीं जा सकते या आप ये नहीं खा सकते। बहुत से ऐसे लोग आते हैं जो बोलते हैं कि बस अभी के अभी vashikaran हो जाए, या यूट्यूब पे देखिए एक घंटे में vashikaran, एक मिनट में vashikaran. आप खुद सोचिए ऐसा कैसे संभव है।
तो ऐसी बेतुका वीडियोस या वाहियात वीडियो की तरफ ना जाएं जिनके ऊपर आपको ऐसा दिखे कि एक मिनट में vashikaran, आप खुद समझदार हैं। vashikaran होता है, मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं होता, लेकिन इसमें समय लगता है। कम से कम आपको एक महीना या 20 दिन या फिर 15 दिन, और अगर आप शाबर मंत्रों के द्वारा करते हैं तो कम से कम आपको 10 दिन का वेट करना पड़ता है। मंत्रों की शक्ति जितनी ज़्यादा होगी उतना ज़्यादा आपका कार्य होगा। मंत्रों की शक्ति को बढ़ाने के लिए पानी का प्रयोग करें। जब भी आप मंत्र उच्चारण करें अपने पास एक पानी का गिलास, बोतल या कुछ भी रखें जिस पर कुछ भी ना लिखा हो, और मंत्रों का उच्चारण करें ऊंची ध्वनि में, मतलब आपके पूरे शरीर में, आपके पूरे शरीर में आवाज़ आनी चाहिए आपके मंत्रों की, मतलब पूरा पता लगना चाहिए आपके शरीर में एक एक रोम रोम में वो ध्वनि जानी चाहिए। मंत्र उच्चारण में शुरू में परेशानी आती है, लेकिन अगर एक बार आप आ, किसी मंत्र को सिद्ध कर लेते हैं तो उसके बाद आपको परेशानी नहीं आती और आपको पता लग जाता है कि मंत्रों को कैसे सिद्ध किया जाता है। प्राय हमें ढाई लाख जाप करने पड़ते हैं किसी भी मंत्र को सिद्ध करने के लिए, और बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो आप वीडियो में देख के नहीं कर सकते और मैं आपको कदापि करने का ऐसे परामर्श नहीं दूंगा। बहुत से लोग लालच में आके अपनी जान गंवा बैठते हैं या ऐसी चीज़ें कर लेते हैं जो उनकी पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर देती है। मंत्र शक्ति का उच्चारण ज़रूरी है, सही तरीके से करना चाहिए, गुरु के बताए अनुसार ही करें जैसे आपका गुरु बताए। और अगर आपका कोई गुरु नहीं है या आपको गुरु नहीं मिला अभी तक तो आप मेरी वीडियोस को देखते रहिए, मैं आपके लिए ही सारी वीडियोस बनाता हूँ। और किसी भी प्रकार की समस्या हो तो आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज डाल सकते हैं और मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगा। हालांकि हो सकता है मेरा रिप्लाई आपको दो दिन में, तीन दिन में आए, लेकिन आएगा ज़रूर, क्योंकि मैं मैंने आपको पहले ही बताया कि लोग बहुत ज़्यादा हैं और मैनेज करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। हमारा जो ग्रुप है वो ग्रुप फुल हो चुका है, लेकिन आप फिर भी ट्राई करते रहिए और आप फेसबुक पेज से जुड़ सकते हैं, मैं वहाँ पर आपको जो भी अपडेट्स हैं मैं देता रहूँगा। और आज मैं आपको बताता हूँ एक vashikaran yantra के बारे में। मैंने पहले भी एक yantra के वीडियो बनाई थी, लेकिन कुछ समस्या होने के कारण, जैसे कि उसमें बहुत से साधक कहते हैं कि आपने अधूरी जानकारी दी है, तो मैं उनको यही कहना चाहूँगा कि समझदार को इशारा काफ़ी होता है। बस आपको जो मैं बताता हूँ उसको देखकर आपको यूट्यूब पे या कहीं से भी सर्च कर लेना चाहिए और उसकी मेन जो मैंने चीज़ें बताई, मेन मेन मैं बता देता हूँ। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैं पूरा संक्षेप या पूरे डिटेल में बताऊँ तो चलिए मैं आज आपको एक और vashikaran yantra के बारे में बता रहा हूँ। ये जो vashikaran yantra देख रहे हैं ये बहुत ही प्रचंड है, दुर्लभ है। और ये जो है शनिवार के दिन, इसमें भी पुष्प नक्षत्र में इस yantra को भोजपत्र पर लिखना है। पलाश की जड़ में लपेटकर धुनी में देना है, मतलब धुनी जो होती है, आग जो होती है उसमें देना है और उसको जब इसको धुनी में देंगे तो स्त्री, जो भी स्त्री का आप ध्यान करके ये करेंगे वो आपके वशीभूत हो जाएगी। अब देखिए इसमें जो है पलाश की जड़ क्या होती है और ये नक्षत्र क्या होते हैं, ये सब आपको स्वतः ही गूगल पे ढूंढने चाहिए। मैं सिर्फ आपको वो जानकारी दूंगा जो कि बिल्कुल ज़्यादा आपके लिए ज़रूरी है, ना कि एक एक चीज़ें, क्योंकि मेरे पास इतना समय नहीं होता कि मैं आपको एक एक चीज़ें बता सकूं। तो आप कृपया ये अपनी सूझबूझ से काम लीजिए। और एक और अत्यंत प्रचंड मैं आपको दे देता हूँ, क्योंकि मैंने दो चार दिन से वीडियो नहीं बनाई है, तो इसके लिए आपको मैं यहाँ पे एक और दे रहा हूँ vashikaran. ये भी यंत्र है। आपको करना यह है कि जिस किसी भी स्त्री को आप वशीभूत करना चाहते हैं उसका आपको जो ब्लीडिंग का होता है महीना, जो कि उनके मासिक धर्म के जो ब्लड होता है, वो आपको लेना पड़ेगा। अब ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कैसे लेते हैं। वो आपको लेना है और उसमें जो उनका ब्लीडिंग होता है वो आपको एक जगह रखना है, कहीं जगह पे इकट्ठा कर सकते हैं या फिर थोड़ा सा ले सकते हैं। अब उससे जो खून है उससे आपको इस मंत्र को बनाना है अपनी हथेली पे, अपने बाएं हाथ की हथेली पे इस यंत्र को बनाना है और कुछ भी नहीं करना, सिर्फ ये यंत्र बना के उस स्त्री को या फिर वो जो भी है उसको दिखाना है। यदि आप इतना करते हैं तो आप यकीन नहीं मानेंगे, ये बहुत ही प्रचंड vashikaran है और ये यंत्र के द्वारा vashikaran होता है। यंत्र आपके हाथ के ऊपर है तो आपको घबराने की भी ज़रूरत नहीं है। वैसे तो मैं ये महिलाओं को करने की अनुमति नहीं दूंगा, लेकिन फिर भी अगर कोई मनोवांछित है, कोई चाहता है कि मैं ये कर सकूं तो महिला भी कर सकती है, लेकिन ये आपके अपने रिस्क के ऊपर होगा, इसकी ज़िम्मेदारी हम नहीं ले सकते। अगर यदि कोई पुरुष करता है तो यह हम कह सकते हैं कि सौ प्रतिशत प्रभाव देगा, मगर महिला के संदर्भ में हम इसको ज़्यादा नहीं कह सकते। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी दी गई जानकारियाँ पसंद आ रही होंगी। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपने क्वेश्चन और आप जो भी पूछना चाहते हैं ज़रूर पूछिए, और मेरे कमेंट्स का थोड़ा वेट करिएगा क्योंकि मैं अभी सभी को धीरे धीरे करके रिप्लाई दे रहा हूँ। और मैं चाहता हूँ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर कीजिए। जितना ज़्यादा आप ये सब वीडियो शेयर और लाइक करेंगे उतनी अच्छी अच्छी मैं वीडियो आपके लिए बनाता रहूँगा। मेरे साथ नई नई जानकारी के लिए जुड़े रहिएगा Durlabh Samagri में। मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगा। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।